Hi guys, welcome back to my channel Madhulika UP RBL. तो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ प्रेम दुल्हन मेहंदी की। इसमें सिर्फ एक चीज़ मिला के अपने बालों में लगा लें तो सालों इसका कलर नहीं उतरता। तो फ्रेंड, आज मुझे लगभग डेढ़ साल के ऊपर हो गया, मैंने अपने बालों में कोई भी कलर नहीं लगाया, मगर फिर भी मेरे बाल अब भी ब्राउन और सुंदर काफ़ी चमकदार लगते हैं फ्रेंड। और सब लोग मुझसे पूछते हैं ऐसा क्या लगाती हूँ, तो फ्रेंड यही मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और देखो, ये मैंने छोटी सी कढ़ाई ली, क्योंकि जब मैं कभी लगाती हूँ तो इसी में मैं मेहंदी को भिगो के रख देती हूँ। तो फ्रेंड, मुझे यहाँ पे एक दिन पहले मेहंदी को भिगोना है और सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ इसमें मिला के मैं हमेशा लगाती हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने पूरा पैकेट डाल लिया है और ये प्रेम दुल्हन मेहंदी है, ये सिर्फ पंद्रह पैकेट है। तो फ्रेंड देखिए, मैंने पूरा पैकेट यहाँ पे डाल दिया है और डालने के बाद फिर इसको इसमें पानी डालेंगे, उतना ही पानी डालेंगे कि जितना मतलब इसको पानी डालते रहेंगे, फिर इसको चलाते रहेंगे, घोलते रहेंगे, क्योंकि ज़्यादा पानी नहीं हो जाए होना चाहिए। अगर ज़्यादा पानी हो जाएगा तो मतलब एकदम पतला हो जाएगा, बाहर ऐसे भगेगा, सिर पे नहीं लगेगा। तो इसीलिए मुझे थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और उसको घोलते रहना है, यानी उसको पानी और मेहंदी को अच्छे से मिक्स करना है। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैं थोड़ा-थोड़ा ही पानी लेके डाल रही हूँ और उसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और फ्रेंड, इसको अभी नहीं लगाएंगे, इसको मैं कल लगाऊंगी। मैं जब भी कोई मेहंदी लगाती हूँ तो लगभग एक दिन पहले भिगो के रख देती हूँ अच्छे से, फिर उसके दिन, दूसरे दिन लगाती हूँ फ्रेंड। तो यहाँ पे मैं दूसरे दिन लगाऊंगी और इसको अच्छे से स्पून से मिला लेंगे, यानी कि अच्छे से चलाएंगे, क्योंकि एक भी गुलथी नहीं पड़नी चाहिए, नहीं तो उसमें गुलथे गुलथे टाइप के पड़ जाते हैं तो वो बालों में अच्छे से लगता नहीं है। तो फ्रेंड देखिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पूरा अच्छे से मिला लिया है। ऐसे ही सेम आपको भी करना है। तो फ्रेंड, यहाँ पे मेरा मिल गया। अब थोड़ा सा टाइटपन था तो मैंने पानी इसमें थोड़ा सा और ऐड कर लिया। तो फ्रेंड, आप अपने हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं कि आपको कैसे पानी लेना है, ज़्यादा या कम कर सकते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे मैंने लिया है एक नींबू, यानी कि मैंने लिया एक लेमन, और इसको मैं बीच से ऐसे काट दूंगी। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने चाकू से बीच से ऐसे काट दिया है और फिर उसके बाद इसमें जो बीज हैं वो भी मैं निकाल दूंगी। और फ्रेंड देखिए, नींबू काफ़ी रसीला है, तो इसको मैं इसी में जितना इसका रस है मैं इसी में निचोड़ने लगी हूँ। और फ्रेंड, फिर उसके बाद में यहाँ पे दूसरा भी जो काट के रखी हूँ, इसी में नचोड़ दूँगी। तो फ्रेंड देखिए मैं यहाँ पे अच्छे से निकाल दूँगी, यानी जितना जूस है वो बालों में अच्छे से हो जाना चाहिए। तो फ्रेंड आपको मालूम है कि नींबू से हमारे बालों में shining आती है, मजबूती होती, लंबे भी होते हैं। और फ्रेंड देखिए मैंने पूरा इसमें डाल दिया है। अब इसके जो बीज हैं फ्रेंड, मैं एक एक करके वो बीज भी निकाल लूँगी, क्योंकि बीज फालतू में पड़े रहेंगे, क्या मतलब है। तो फ्रेंड इन सारे बीजों को मैं निकाल के रख रही हूँ। और फ्रेंड आप लोग भी ज़रूर बताना कि कैसे लगाते। वैसे आप इस तरह लगाओगे तो बहुत ज़्यादा आपकी मेहंदी चढ़ेगी और काफ़ी दिनों तक आपके बालों में टिकेगी। तो यहाँ पे मैंने मेहंदी के सा मतलब मेहंदी में जो भी नींबू के बीज थे मैंने निकाल के और मेहंदी के पैकेट में ही रख दिए हैं। और अब देखो ये मेरा पैक बन के रेडी है और इसको मैं अच्छे से मिला दूँगी। तो फ्रेंड ये वीडियो आपको कैसा लगा, और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो और वीडियो को फुल वॉच करो। और चैनल में पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। और फ्रेंड हाँ, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयरिंग करें। नेक्स्ट वीडियो में।